Assalamualaikum my youtube family welcome to my youtube channel जो लोग मेरे चैनल पे नही है वो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करतें विडियो को इंट नाजमें देखेगा आज की विडियो बहुत मजेगी है आज की वीडियो में आपको बताऊंगी वेजटेबल पास्टा किस तरा बनाते है सबसे पहले एक सॉस पैन में आईल ले लेंगे आईस पर टेस ले लियां इसके बाद जाहें एक अनियन चॉप करके मैं इसमें डाल दूंगी इसको और में सॉटे कर लेंगे इसके बाद इसमें एक टमाटर एड़ कर देंगे इसके बाद यह मैंने पीस बॉयल करके रखे वे थे यह इसमें आड़ कर देंगे और इसके बाद यह गाजरी काटके रखे हुई थी मैंने इसमें डाल देंगे और इन सारी वेजटेबल्स को सॉटे कर लेंगे इसके बाद केपसिकम छॉप्ट इसमें डाल देंगे आप अपनी मर्जी की कोई से भी वेजटेबल इसमें डाल सकते हैं अगर आप इसके लिए कोई और वेजटेबल अट कर सकते हैं जीन को स्टर फ्राइट कर लेंगे साथ ही जो है वो एल्बो में क्रोनी मैंने बॉइल कर ली है एक चमच नमच इसमें डाल देंगे हाफ टेबल स्पून रेट रिली एट कर देंगे और यह हाफ टेबल स्पून ब्लैक पेपर इसमें अड़ कर देंगे अगर आप रेट फिली नहीं अड़ करना साथ है तो भी ठीक है आप जस्ट ब्लैक पेपर अड़ कर दें इसके बाद इसको लिट से कवर कर देंगे और थोरी देर के लिए पतने लेंगे इसके बाद इसमें ट्माटो कैचुप आड़ कर देंगे अंड़ कर देंगे कैच्छप एड़कर की थोड़ा सा इसको मिक्स कर लेंगे उसके बाद जो है वह एल्बम मैक्रोनिस मैंने बॉइल के रख ली थी वह इसमें एड़ करते जाएंगे इसमें इसमें एड़ कर दी है बने को जैसे मिक्स कर लेंगे कर लेंगे कर दो है है और ये बहुत ही मज़गी लोका आ रही है पास्टा की को अच्छे से समझे ला लेंगे और इसके बाद जो है वो लिट कवर कर देंगे ताके ये अच्छे से पक जाएं बस थोड़ी दे ही के लिए आपने लिट कवर करने है जी तो ये मज़ेदार पास्टा रेडी है इसको डिश आउट कर लिया मैंने आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो बसंद आए तो इसको लाइक करें जादा से जादा शेयर करें और इस रेस्पी को ज़रूर चाय करें और मुझे कौमेंट सेक्षिन में जthe route बेता इगा कि आपको आज की वी रैस्पी कैसी लगी कि और इस खिलाव मुझे कमके मैं सेक्षिन में बताएंगा कि आप नेख्स कौनसी रैसपी देखना चाहते तरें मैं कि मुझे आपके फीड़बैक का इंतजार रहेगा वीडियो का आपने बिल्कुल स्किप नहीं करना इसको एंड तक लाजमी देखना है और जो लोग मेरी वीडियो को देखते हैं लाइक करते हैं उन सब का थेंक यू आप जहां रहें हमेशा खुश रहें और मुझे दौा में याद रखें मिलते हैं नेक्स एक बहुत अच्छी रेस्पी के साथ तब तक के लिए आपके लिए बहुत सी दौाइं अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा अल्ला हाफिज झाल नेक्स प्रिए ऑच्छी दौप्टाट्ट में आपके लिए आपके लिएपटवागर वीए जलते हैं झाल तेस लिए बहुत साथे प्रूप्टाटर्स फ्रिएगा रखिएट कर अब़के लिएगाबदाबदाबदाबदाब